नमस्कार साथियों, टेट एग्ज़ाम की लेक्चर सीरीज़ जो कि पूर्णतः निःशुल्क यूट्यूब में हमारे द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है, उसमें फिर से आपका एक बार स्वागत है। आज हम लेक्चर थ्री आपके साथ डिलीवर करने वाले हैं, जिसमें लास्ट लेक्चर एक और दो में हमने डेवलपमेंट ग्रोथ के बारे में जाना था, डेवलपमेंट क्या होता है, ग्रोथ क्या होती है। साथ ही लेक्चर टू में हमने जाना था कि विकास के विभिन्न अवस्थाओं में हम शारीरिक अवस्था को अपनी सीरीज़ में लेके चल रहे थे। आज हम पहले इसके पहले लेक्चर में हम शैशव अवस्था में क्या-क्या शारीरिक विकास होते हैं उनको हमने डील किया। आज के लेक्चर में हम डील करेंगे कि आपका बाल्य अवस्था और किशोरा अवस्था में ऐसे कौन से कौन से परिवर्तन होते हैं जिसे हमें जानना ज़रूरी है परीक्षा की दृष्टि से। तो आज बाल्य अवस्था में हम देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से परिवर्तन हैं जो कि हमको बाल्य अवस्था में देखने को मिलते हैं। ठीक है, बाल्य अवस्था का काल जो होता है ये बड़ा ही रोचक काल होता है। इसका टाइमलाइन अगर हम देखें तो लगभग आपका पाँच से छः साल की उम्र से लेकर लगभग बारह से तेरह साल की उम्र तक को हम क्या बोलते हैं, बाल्यावस्था। इसको हमने पिछले लेक्चर में देखा था, दो अवस्थाओं में तोड़ा था हमने, उत्तर बाल्यकाल, सॉरी प्रारंभिक बाल्यकाल और आपका उत्तर बाल्यकाल, इन दो अवस्थाओं में हमने तोड़ा था। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि आपके बाल्य अवस्था में किसी बालक के विकास में कौन-कौन से शारीरिक परिवर्तन होते हैं, दिखाई देते हैं, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। आगे बढ़ते हैं अपनी स्लाइड में कि ऐसे कौन-कौन से परिवर्तन हमको दिखाई देते हैं। देखिए, जो बाल्य अवस्था होती है पाँच से छः साल की उम्र से लेकर बारह से तेरह साल की उम्र तक, इस अवस्था में हम बोलते हैं कि बच्चे स्कूल जाना स्टार्ट करते हैं। आपने देखा होगा कि चार साल पाँच साल के, आजकल तो बच्चे तीन चार साल में ही प्ले स्कूल, गार्डन स्कूल और ऐसे बहुत सारे स्कूल हो गए जहाँ बच्चे तीन चार साल में जाते हैं। लेकिन एक आदर्श अगर उम्र की बात करें कि बच्चा जहाँ विद्यालय में प्रवेश करता है, उसे हम लेके चलते हैं कि पाँच छः साल का बालक जो होता है वो विद्यालय में प्रवेश करता है। आपके समय में भी आपने पाँच छः साल की उम्र में ही स्कूल जाना शुरू किया होगा। तो ये जो बाल्य अवस्था होती है ये आपकी प्रारंभिक विद्यालयीन अवस्था होती है। साथ ही साथ इसे खेल की अवस्था भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो डेढ़ दो साल तीन साल का बच्चा होता है वो केवल बिस्तर पर खेलता है या थोड़ा बहुत खेलता है। लेकिन जो आपका बाल्यावस्था में जो बालक होता है, जो पाँच छः साल की उम्र से बड़ा हो गया, उसकी खेलने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ जाती है, खेलने की जो सीमाएं हैं वो बढ़ जाती है, खेलने का क्षेत्र जो है वो बढ़ जाता है। और इस उम्र में बच्चे खेलते बहुत हैं, इसलिए इसे खेल की अवस्था भी कहते हैं। और कौन-कौन सी विशेषताएं हैं जो बाल्य अवस्था में हमको देखने को मिलती है, आइए उसे देखते हैं। इन विशेषताओं में हम पहली विशेषता देखेंगे शारीरिक एवं मानसिक स्थिरता।
जो शैशव अवस्था में हमको थोड़ी अस्थिरता दिखाई दी थी किसमें, शारीरिक और मानसिक स्थिति में, वो स्थिरता यहाँ पर हमको बढ़ती हुई दिखाई देती है। आप देखेंगे एक बालक जो होता है छः साल का, सात साल का, आठ साल का, वो एक व्यवस्थित चल तरीके से चलना स्टार्ट कर देता है। आपको डर नहीं होता है कि अब वो गिरेगा या क्या होगा, आप जानते हैं कि वो अपने आप को संभाल लेगा। मानसिक रूप से भी वो चीज़ों को समझना स्टार्ट कर देता है। पूर्णतः स्थिरता भी नहीं आती, लेकिन एक स्थिरता की शुरुआत जो है, मानसिक स्थिरता की शुरुआत जो है यहाँ पर देखने को मिलती है बाल्यावस्था में हमको। जिज्ञासा में प्रबलता, जो क्यूरियोसिटी होती है इस अवस्था में बालक में बहुत ज़्यादा होती है। मतलब हर एक चीज़, हर एक बात जो उसके आसपास घटित होती है, हर घटना उसको लेकर वो क्या हो जाता है, जिज्ञासु प्रकृति का हो जाता है। वो पूछता है अपने घर में कि पापा ये क्यों है, मम्मी ये क्यों है, ये इस किस तरह क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों है। कई कई बार हम क्या हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं बच्चों से कि कितना सवाल करता है। आपने देखा होगा किसी घर में पाँच छः साल के बच्चे जो होते हैं वो बहुत सारे सवाल करते हैं, बहुत ज़्यादा सवाल करते हैं। तो क्या करना, क्या होता है वहाँ पर उनकी जिज्ञासा इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि हर एक चीज़ के बारे में जो भी उनके आसपास घटित हो रहा है वो टीवी में देख रहे हैं, मोबाइल में देख रहे हैं। खैर आजकल के बच्चे तो बहुत ज़्यादा तेज़ हो गए हैं, दो साल, तीन साल, चार साल की उम्र से क्या शुरू कर दे रहे हैं, मोबाइल देखना शुरू कर दे रहे हैं। पहले के बच्चे ऐसे होते थे कि उनके पास मोबाइल नहीं होता था, तो वो अपने आसपास की चीज़ों को, प्रकृति को, कि पापा पानी गिर रहा है तो ऐसे क्यों गिर रहा है, वो फल में वो ऐसा क्यों है, ये चींटी ऐसा क्यों चल रही है, ये क्या है, ये सारी प्रवृत्तियाँ जो दिखाती हैं किस किसको दिखाती हैं, जिज्ञासा में प्रबलता को दिखाते हैं। सामाजिक गुणों का विकास, भाई इस एज में बच्चे में जो सामाजिक गुण होते हैं, सामाजिक गुण कहने का मतलब होता है कि समाज में रहने वाले लोगों की जो आदतें होती हैं उन आदतों को एक छोटे लेवल पर, एक प्रारंभिक स्तर पर वो अपनाना शुरू कर देते हैं। जैसे लोगों से मिलना जुलना, बात करना, व्यवहार करना आदि जो सामाजिक गुण होते हैं, सामाजिक रिचुअल्स जो होते हैं, सामाजिक परंपराएँ जो होती हैं, उनको देखना शुरू करते हैं, समझना शुरू करते हैं। नैतिक गुणों का विकास, उनमें इथिकल क्वालिटीज़ भी आनी शुरू हो जाती हैं कि हमको कैसे रहना है, कैसे खाना है, सच बोलना है कि झूठ बोलना है। बोलते हैं बच्चे झूठ नहीं बोलते कहा जाता है, तो बच्चे क्या जो सीखते हैं, देखते हैं, समझते हैं, उसका पालन करते हैं। तो जो नैतिक गुण होते हैं उनके अंदर, जो इथिकल प्रॉपर्टी उनके अंदर होती है, उसका क्या होता है, डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। निरुद्देश्य भ्रमण करने की प्रवृत्ति, भाई बच्चा है तो क्या करेगा, उसका कोई उद्देश्य थोड़ी है कि भाई मेरे को अगर बाजार जाना है तो क्यों जाना है, सब्जी लेने जाना है, ऐसा कुछ नहीं होता है। बच्चा भागता है घर से बाहर, जो पाँच छः सात साल का, आठ साल का बच्चा होता है, वो घर से बाहर घूमना चाहता है, घर से बाहर रहना चाहता है, अपने उम्र के लोगों के साथ खेलना चाहता है, उसके घूमने का कोई उद्देश्य नहीं है, वो निरुद्देश्य क्या करता है, भ्रमण करता है। चलिए आते हैं अगला गुण क्या है, क्या विशेषताएं क्या है इस एज ग्रुप की जिसे हम बाल्य अवस्था कहते हैं, वो है समूह प्रवृत्ति की प्रबलता। आपने देखा होगा अपने कॉलोनी में, अपने मोहल्ले में, जो इस उम्र के बच्चे होते हैं, पाँच छः साल की उम्र के बच्चे होते हैं, वो दूसरे घरों में या आजू बाजू घरों में या अपने कॉलोनी के मोहल्ले के उसी एज ग्रुप के बच्चों के साथ ग्रुप बना के खेलना पसंद करते हैं, साइकिल लेके निकलते हैं। लड़कियां जो होती हैं, बच्चियां जो होती हैं, वो दूसरी बच्चियों के साथ मिल के घुल मिल के अपनी तरह के खेल खेलना पसंद करते हैं, यानी ग्रुपिंग बना के खेलना ये पसंद करते हैं। जब बच्चा छोटा था, दो साल का था, डेढ़ साल का था, तो वो इंडिविजुअल अपना घर में बैठ के आराम से खेल रहा होता था। लेकिन इस ग्रुप आते आते वो बाहर भाग रहा है, घर से बाहर निकलना चाह रहा है, ग्रुपिंग बनाना चाह रहा है, दोस्तों से मिलना चाह रहा है। तो क्या दिखाती हैं चीज़ें कि उसमें समूह प्रवृत्ति की प्रबलता है, ग्रुप बनाना चाह रहा है, वो ग्रुपिंग के साथ ही खेलना चाह रहा है। अगला है रुचियों में परिवर्तन। जब बालक दो तीन साल का था तो उसकी रुचियाँ अलग थी, उसे दूध पीना पसंद था, उसे छोटे खिलौना खेलना पसंद था, वो आ, लेटे लेटे खेलता था या बैठ के खेलता था छोटे मोटे खिलौने से। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ उसकी रुचि में परिवर्तन हो रहा है, उसके पसंद में परिवर्तन हो रहा है, वो अलग चीज़ों को पसंद करता है, जिसको वो दो तीन साल की उम्र में पसंद करता था उसमें परिवर्तन आ गया। अच्छा, यहाँ पर भी चूँकि समझ उसकी दो तीन साल में कम थी, चार पाँच साल, छः साल, आठ साल की उम्र होने के बाद उसकी समझ भी धीरे धीरे क्या हो रही है, विकसित हो रही है, तो उसकी पसंद भी धीरे धीरे क्या हो रही है, बदल रही है। संचय प्रवृत्ति कहने का अर्थ है कि बालक जो है कुन कुछ कुछ चीज़ों का जो उसे पसंद होती है, जो जिसमें उसकी रुचि होती है, उनका संचय करना स्टार्ट कर देता है। फॉर एग्जांपल, आपने बचपन में कंचे खेले होंगे, आपने पाँच छः साल के, आठ साल की उम्र के बच्चों को देखा होगा, डब्बे में वो कंचे इकट्ठा कर लेते हैं। जो है बालिकाएँ जो होती हैं, बच्चियाँ जो होती हैं, वो अलग अलग प्रकार की गुड़िया, अलग अलग प्रकार की चीज़ें इकट्ठा, मतलब उनके अंदर एक एक सोच आ जाती है, एक भावना आ जाती है कि मुझे अपनी पसंद की, अपनी रुचि की चीज़ों का क्या करना है, संचय करना है, उन्हें इकट्ठा करना है। तो इस संचय प्रवृत्ति का विकास यहाँ पर हमने को देखने को मिलता है। चलिए आगे के स्लाइड में देखते हैं, बाल्यावस्था में ऐसे कौन-कौन से शारीरिक परिवर्तन होते हैं जो हमको देखने को मिलते हैं। बाल्यावस्था में जो शारीरिक विकास, जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है, उसमें ऐसे कौन-कौन से लक्षण विद्यमान होते हैं। हमने देखा था कि शैशव अवस्था में हमारे बच्चों की लंबाई जो होती है वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ती है, बहुत ही ग्रेजुअली, मतलब दो वर्ष से लेकर के आप देखेंगे कि चार पाँच वर्ष, छः वर्ष आते आते लगभग दो गुनी तीन गुनी दिखाई दी थी आपको उनकी हाइट बढ़ते हुए। लेकिन जैसे ही बाल्यावस्था में कोई बालक आता है तो चाइल्डहुड में उसकी जो बढ़ लंबाई बढ़ने की गति है वो थोड़ी धीमी होती है शैशव अवस्था से। यहाँ आप देखेंगे कि छः वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक बच्चे की हाइट, बालक हो या चाहे बालिका हो, किस प्रकार बढ़ती है। आप देखेंगे कि छः वर्ष में लगभग 108 सेंटीमीटर के आसपास उसकी हाइट होती है, लेकिन यहाँ 12 वर्ष में आते आते लगभग 138 140 सेंटीमीटर ही उसकी हाइट बढ़ती है, मतलब डबल भी नहीं। उसे कह सकते हैं कि जो बाल्यावस्था होती है उसमें शैशव अवस्था की अपेक्षा हाइट क्या होती है, तेज़ी से बढ़ती है। लेकिन अगर वजन की बात करें तो वजन बढ़ने का जो मात्रा होती है या वजन बढ़ने का जो रेशियो होता है वो बाल्यावस्था में ज़्यादा होता है। यहाँ पर आपका वजन छः वर्ष में लगभग बालक का देखें तो 16.3 किलोग्राम के आसपास या 16-17 किलोग्राम के आसपास और बालिका के देखें तो 16 किलोग्राम के आसपास होती है। मतलब मैंने देखने को चीज़ें यहाँ ये भी मिल रही है कि बालक की अपेक्षा बालिकाओं का जो भार होता है, वजन होता है, वो थोड़ा सा कम बढ़ता है या कम होता है। और 12 वर्ष आते आते तक लगभग 28 से 30 किलो के आसपास क्या होता है, बालक का वजन होता है। और बालिका का वजन लगभग यहाँ पर देखेंगे कि लास्ट आते आते यहाँ पर बालिका का वजन क्या हो गया, ज़्यादा हो गया। मतलब एक ये प्रवृत्ति भी देखने को मिलती है हमको कि जो बालक की अपेक्षा बालिका है वो उत्तर बाल्यावस्था में उसका भार थोड़ा सा ज़्यादा होता है। भाई इन सभी पक्षों को देखा हमने कि बाल्य अवस्था में बच्चे का शारीरिक विकास किस प्रकार हो रहा है, उसके शरीर की लंबाई कैसे बढ़ रही है, उसका भार कैसे बढ़ रहा है, साथ ही साथ उसके सिर के मस्तिष्क का आकार कैसा बढ़ रहा है, उसकी हड्डियाँ कैसे विकसित हो रही हैं, उसके दांत कैसे विकसित हो रहे हैं। अब इन्हीं सभी बिंदुओं के आधार पर हम ये देखेंगे कि इस एज में, इस एज ग्रुप में बालकों को या बालिकाओं को शिक्षित करने के लिए हमें किस प्रकार की शैली का या किस प्रकार की टेक्निक्स का प्रयोग करना चाहिए जिससे वे बेहतर तरीके से शिक्षित हो सकें या शिक्षा को ग्रहण कर सकें। अब इसमें हम देखते हैं कि चूंकि बच्चा यहाँ क्या कर सकता है, बोलना प्रारंभ कर देता है, तो यहाँ पर चूंकि बच्चा यहाँ क्या कर रहा है, बोलना प्रारंभ कर रहा है, तो यहाँ पर बच्चे की भाषा के विकास पर हमको विशेष बल देने की ज़रूरत होती है। जब पाँच छः साल सात साल का जब वो विद्यालय में जा रहा है, नई चीज़ों को सीख रहा है, नई भाषा को सीख रहा है, वो जिस भी क्षेत्रीय भाषा को से संबंधित है या बिलोंग करता है, उससे आकर स्कूल में वो नई भाषा, हिंदी भाषा या इंग्लिश भाषा या कोई भी नई भाषा सीख रहा है, तो जब उसकी स्टार्ट एज है, जहाँ पर वो भाषा सीखना शुरू कर रहा है, अगर वहाँ पर उसे सही तरीके से डायरेक्शन, सही तरीके से दिशा दी जाती है, तो भाषा को अच्छी तरीके से सीखकर अपने जीवन पर, जीवन में अपना पाएगा। तो यहाँ पर हमें उसे भाषा के विकास पर विशेष बल देने की ज़रूरत होती है। साथ ही साथ उसे रोचक विषय सामग्री, जो भी चीज़ें हम उसे डिलीवर कर रहे हैं, समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, जो कंटेंट उसे हम बता रहे हैं, वो रोचक होना चाहिए जिससे कि उसमें रुचि पैदा हो। मैंने बताया था आपको कि इस एज में बच्चों की नए नए क्षेत्रों में, नए नए विषयों में रुचि पैदा होती है। अब ये डिपेंड शिक्षक पर करता है या पेरेंट्स पर करता है कि उसकी रुचि किस तरफ ले जाते हैं। आप यदि उन्हें रोचक बातें बताते हैं, रोचक विषय सामग्री, रोचक कंटेंट उनके सामने उपलब्ध कराते हैं, तो वो रोचक तरीके से चीज़ों को सीखने में क्या होते हैं, जिज्ञासु होते हैं। उन्हें ये चाहिए होता है कि कोई मुझे रोचक तरीके से बताए ताकि चीज़ों को सीख सकूं। तो आपको अगर उन्हें सही दिशा में ले जाना है, सही दिशा में ट्रेंड करना है, तो आपको रोचक विषय सामग्री का इस्तेमाल करना चाहिए। समूह प्रवृत्ति की संतुष्टि, भाई पेरेंट्स डांटते हैं, कहाँ जा रहे हो बाहर, क्यों खेल रहे हो, मत जाओ बाहर, ये हमको नहीं करना है। या टीचर्स को भी ये ध्यान देना है, क्योंकि इस ग्रुप में पाँच छः साल के ग्रुप में बच्चों के अंदर ये प्रवृत्ति होती है कि वो समूह में ही खेलेंगे, समूह में ही बाहर जाएंगे, समूह में ही कार्य करेंगे, तो हमें इसे बढ़ावा देना चाहिए। ध्यान इस बात का रखना चाहिए कि जो समूह उनके साथ है वो समूह कैसा है।
अगली जो बातें ध्यान रखना चाहिए वो नैतिक शिक्षा। मुझे याद है कि हम स्कूल के समय में जब हम पहले दूसरी तीसरी कक्षा में होते थे या चौथी पाँचवीं में होते थे तो हमें नैतिक शिक्षा की एक किताब मिलती थी जिसमें कहानियों के माध्यम से हमें नैतिकता दिखाई सिखाई जाती थी। नैतिकता किस प्रकार की? कि आपको झूठ नहीं बोलना है, आपको चोरी नहीं करना है, आपको आदर करना है, सम्मान करना है, बुज़ुर्गों का सम्मान करना है। ये सारी नैतिक बातें जो हैं, नैतिक शिक्षा जो है इस एज ग्रुप में अगर बच्चों को दी जाती है तो उनका बेस बहुत ही अच्छा होता है और वो आगे चलकर अपने भावी भविष्य में इन नैतिक शिक्षा का विशेष रूप से ध्यान रखते हैं। आपने भी देखा होगा कि जो नैतिक शिक्षा की किताबों में या अपने स्कूल में जो आपने कहानियाँ पढ़ी हैं, वो कहानियों में से कुछ कुछ कहानियाँ आज भी आपको याद रहती हैं। और कई बार तो ऐसा होता है कि उन्हीं कहानियों के आधार पर हम अपने जीवन का निर्णय भी या अपने जीवन में बहुत सारे निर्णय उन कहानियों के आधार पर ले लेते हैं कि बातें ऐसी हमें करनी चाहिए, इस तरह की चीज़ें अच्छी नहीं होती है, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें किसी के साथ विश्वासघात नहीं करना चाहिए। ऐसी जो नैतिक बातें हैं वो नैतिक शिक्षा के माध्यम से बच्चों को दी जानी चाहिए। क्रिया एवं खेल द्वारा, आप स्पोर्ट्स द्वारा या एक्टिविटी के द्वारा भी, आप जो क्लास में एक्टिविटी कराते हैं या स्पोर्ट्स कराते हैं स्कूल में, उसके माध्यम से भी बच्चों को शिक्षित इस एज ग्रुप में किया जाना चाहिए। सामाजिक गुणों का विकास, जो सोशल क्वालिटीज़ होती हैं उसका विकास इस एज ग्रुप में बच्चों के अंदर किया जा किया जाना चाहिए। क्रिएटिविटी को बढ़ावा, रचनात्मकता को बढ़ावा शिक्षा के माध्यम से यहाँ देना चाहिए। अगर आप उसकी क्रिएटिविटी को अभी से, बच्चों की क्रिएटिविटी को कभी मारना नहीं चाहिए। अगर कुछ नया करना चाह रहे हैं, कुछ क्रिएटिव करना चाह रहे हैं, तो आपको उन्हें प्रोत्साहित करना है, उन्हें बढ़ावा देना है कि किस तरह चीज़ों को वो सोचें, क्रिएटिव करें, ताकि उनमें क्रिएटिविटी का विकास हो सके। भले वो एक बार, दो बार, तीन बार गलतियां करेंगे, लेकिन करने से उनके अंदर क्या आएगी, क्रिएटिविटी आएगी, जिसका कि हमें विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए इस एज ग्रुप में। जिज्ञासा की संतुष्टि बहुत ही आवश्यक है। जितने भी प्रकार की उनके अंदर जिज्ञासाएं जाग रही हैं, उसका सही निवारण, सही निदान आपको इस ग्रुप में, इस एज ग्रुप के बच्चों के साथ करना है। जो भी जिज्ञासाएं या क्यूरियोसिटी उनके अंदर पैदा हो रही हैं, आप उनका भली भांति बेहतर तरीके से और सही जवाब के साथ उनकी जिज्ञासा को शांत करें। तो ये कुछ बातें हैं जो कि बाल्य अवस्था में बच्चों को शिक्षित करने के लिए हमें ध्यान रखनी चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। अगली जिस अवस्था के बारे में हम बात करने वाले हैं वो अवस्था है आपकी किशोरावस्था। और किशोरावस्था में हमारा किस प्रकार से विकास हो रहा है, इन बातों को हम देखेंगे। देखिए, किशोरावस्था यानी कि एडोसेंस जो होता है, इसे हम कहते हैं ग्रो, ग्रो भी कहते हैं, यानी बढ़ना। इसे इस एज ग्रुप पे किशोरावस्था में, जो कि एज ग्रुप क्या है, 12 से 13 साल से लेकर के आपका 17 से 18 साल के एज ग्रुप को आप किस में रखेंगे, किशोरावस्था में रखेंगे। यानी कि जिनमें ग्रोथ हो रही है, जो बढ़ रहे हैं स्पीड से, जिनका विकास हो रहा है, इसको आप इस अवस्था में रखेंगे। इसे हम परिपक्वता की अवस्था भी कहते हैं। मतलब इस एज ग्रुप में 12 से 13 साल के एज ग्रुप को हम क्या कहते हैं कि ये एक तरह से परिपक्व एज ग्रुप है। साथ ही साथ इस एज ग्रुप में आपके अंदर संघर्ष, आपके अंदर तनाव, आपके अंदर तूफान, तूफान की अवस्था भी कहा जाता है, क्योंकि मन में अनेक प्रकार के विचार आते हैं, आपकी समझ बढ़ती है, आपकी समझ विकसित होती है, आपके अंदर चीज़ों को लेकर संघर्ष पैदा होता है। आप किसी की बात को सुनते हैं तो अपना एक वैचारिक स्तर आप स्तर आपका विकसित हो चुका होता है एक प्रारंभिक बिंदु पर, जिसके आधार पर आप संघर्ष करते हैं, लोगों की बातों को सुनते हैं, उसके आधार पर अपने तर्क देते हैं। इस एज ग्रुप में आपके अंदर तनाव होता है। तनाव विभिन्न प्रकार का होता है, जैसे कभी करियर को लेकर तनाव, कभी किन्हीं चीज़ों, किन्हीं बातों को लेकर तनाव। आपके अंदर एक तूफान उठा होता है कि आप जीवन में या बच्चा जीवन में क्या करना चाहता है। एक, एक, एक अलग तरह का आपके अंदर आ, क्या कहें उसे कि अनियंत्रण जैसी स्थिति आपके अंदर होती है। तूफान की अवस्था भी इसे हम कहते हैं। आगे देखते हैं और कौन-कौन सी बातें इसमें हमको देखने को मिलती है। कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको मैंने एग्जाम के पॉइंट ऑफ से यूज से यहाँ रखा हुआ है कि एग्जाम में कभी-कभी पूछ देता है कि जो आपकी 12 से 13 वर्ष से लेकर 18 से 19 वर्ष की किशोरा अवस्था है, इसे इसमें क्या-क्या चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। इसलिए इन बातों को मैंने यहाँ पर रख दिया है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि एग्जाम में आए तो आप उसे टिक कर सकें। जैसे इसे कहते हैं अमूर्त चिंतन की अवस्था, समूह भक्ति की अवस्था, विरोध की अवस्था, उलझन की अवस्था, सबसे कठिन काल। सबसे कठिन काल क्यों भाई? सबसे कठिन काल इसलिए क्योंकि सत्रह अठारह साल की उम्र में या चौदह पंद्रह साल की उम्र में हमको ये तय करना होता है कि हम जीवन में आगे क्या करेंगे। हमको ये तय करना होता है, या हम इसी काल में देखते हैं कि भावी जीवन का विकास के जो मेन पॉइंट है, मेन पड़ाव है, अठारह के बाद अब बच्चा कहाँ उन्नीस बीस इक्कीस में जाता है, जहाँ वो कैरियर के लिए एक दिशा चुन चुन चुका होता है। तो इसलिए इसे सबसे कठिन काल भी कहा जाता है, संघर्ष और तूफान की अवस्था भी कहा जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। साथ ही इसे टीन एज कहते हैं, टीन एज कहते हैं। और इस अवस्था में बच्चे की बनने बिगड़ने की प्रक्रिया जो है वो यहीं पर डिसाइड होती है कि बच्चा किस ओर जाएगा, किस एक्टिविटी में जाएगा, वो अपने जीवन में क्या करेगा। उसके कुछ लक्षण हमें दिखना स्टार्ट हो जाते हैं कि जो सत्रह अठारह साल का, सोलह साल का बच्चा है, उसकी एक्टिविटी के आधार पर, उसकी क्रियाविधि के आधार पर हम समझ पाते हैं कि बच्चा बनेगा या बिगड़ेगा, किस ओर जाएगा, अच्छा जाएगा बुरा जाएगा, क्या करेगा करियर में, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, खेल में रुचि है या किस चीज़ में रुचि है, उसकी नाचने में रुचि है, गाने में रुचि है। टीन एज होता है संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था। यहाँ पर आपके संवेगात्मक परिवर्तन, इमोशनल चेंजेस जो होते हैं वो स्टार्ट होते हैं। देखिए यहाँ पर संघर्ष और तूफान के साथ साथ स्वर्ण काल भी कहा जा रहा है। आगे आने वाले लेक्चर्स में इन बातों को हम और डिटेल से देखेंगे। अपराध प्रवृत्ति के विकास की नाजुक अवस्था, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक शिक्षक को बच्चे को संभालना है कि कैसे उसके अंदर अच्छी प्रवृत्तियों का विकास हो ताकि वो अपराध प्रवृत्ति को न ले सके। क्यों? क्योंकि इस एज में सत्रह अठारह साल की आयु में एक तो उसके अंदर कुछ वैचारिक बातें, कुछ वैचारिक चीज़ें आ चुकी हैं, साथ ही साथ वो अपने मस्तिष्क के आधार पर, अपने विचार के आधार पर विश्लेषण करने में सक्षम हो चुका है। इस आधार पर हो सकता है कि कुन किन्हीं बातों को, क्योंकि पूर्ण रूप से तो इसकी परिपक्वता आई नहीं है, ये अपने जीवन के आगे के पड़ाव में जब जाएगा, धीरे धीरे शिक्षा, एजुकेशन, समाज को समझेगा, उसके बाद ये डिसाइड कर पाएगा कि क्या अपराध है और क्या अपराध नहीं है, क्या अच्छा है या क्या बुरा है। लेकिन यहाँ पर किन्हीं चीज़ों को देखकर, समझकर, सुनकर वो प्रभावित हो सकता है और आपराधिक प्रवृत्तियों की तरफ जा सकता है। तो यहाँ पर अपराध की प्रवृत्ति की ओर उसका झुकाव ना हो, इसलिए यहाँ पर एक बालक को जो सत्रह अठारह साल का है उसे उस तरह से ट्रीट करना होता है कि उसका झुकाव इन परिस्थितियों की ओर ना जाकर अच्छी परिस्थितियों की ओर हो। कुछ विशेषताएं हैं किशोरावस्था की, इन विशेषताओं को मुख्य रूप से देख लेते हैं क्या-क्या विशेषताएं हैं। व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ मित्रता, जहां तक हम देख रहे थे इससे पहले शैशव अवस्था में या बाल्य अवस्था में समूह की भावना का विकास था, ग्रुपिंग का विकास था। यहाँ पर आते आते हम 12-13 साल के बाद 14, 15, 16, 17, 18 साल की आयु में हम देखते हैं कि बच्चे का कोई ना कोई घनिष्ठ मित्र होता है, कोई ना कोई एक ऐसा मित्र होता है जिससे वो अपनी सारी बातें शेयर करता है, मतलब घनिष्ठ मित्रता उसके साथ होती है। एक जो बॉन्डिंग होती है फ्रेंडशिप की वो ज़्यादा स्ट्रांग होती है। आपने देखा होगा आठवीं, नौवीं, दसवीं से लेकर के ग्यारहवीं, बारहवीं तक के जो बच्चे होते हैं उनका फ्रेंड्स तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन उसमें भी कोई एक बेस्ट बेस्ट फ्रेंड होता है, कोई एक पक्का दोस्त होता है। व्यक्तिगत रूप से वह उसे पसंद करता है, व्यक्तिगत एवं घनिष्ठता की भावना का यहाँ विकास होता है। स्वतंत्रता एवं विद्रोह की भावना, स्वतंत्रता विद्रोह की भावना कैसे कहेंगे भाई, वो इंडिविजुअल रहना पसंद करता है, उसे अकेले चीज़ें अच्छी लगती हैं, वो कई बातों पर, कई मुद्दों पर, कई पहलुओं पर इंडिपेंडेंट होता है, उसे किसी के आ, सहारे की या किसी के साथ की ज़रूरत नहीं होती। साथ ही साथ विद्रोह की भावना इसलिए कह, कह रहे हैं यहाँ पर कि अगर कोई विचार या कोई बात उन्हें पेरेंट्स द्वारा या शिक्षकों द्वारा कही जाती है तो एकदम से मानने की बजाय वो प्रारंभ में उसका विद्रोह भी करता है। समाज सेवा की भावना यहाँ पर आ करके बच्चों के अंदर समाज के लिए कुछ करने की, उनके लिए कुछ योगदान देने की भावना का भी विकास होता है। ये सब क्यों हो रहा है, ये सारी भावनाएं क्यों डेवलप हो रही हैं, जब आगे हम संवेगात्मक, संज्ञानात्मक और नैतिक और सामाजिक पृष्ठभूमि को पढ़ेंगे तो ये बात बातें आपको धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगी। आपराधिक प्रवृत्ति का विकास मैंने आपको बताया है कि एज ऐसी है जहाँ पर बालक या बच्चा जो होता है वो आपराधिक प्रवृत्तियों की ओर धीरे धीरे अग्रसर हो सकता है। वीर पूजा की अवस्था है। वीर पूजा कहने का मतलब ये है कि भगवान को मानना। हर एक बालक बालिका इस अवस्था में आते आते कई कई बालक तो पूजा पाठ करना, उपवास रखना, मंगलवार को उपवास रखना, हनुमान जी को मानना, शिव जी को मानना, मतलब ईश्वर या परम सत्ता या एक परम शक्ति को मानने की भावना जो है वो इसके अंदर आनी शुरू हो जाती है। काम शक्ति की परिपक्वता इस एज में आते आते बच्चे के अंदर कुछ ऐसे जैविक परिवर्तन होते हैं, चाहे बालक हो चाहे बालिका, उनके अंदर ऐसे शारीरिक जैविक परिवर्तन होते हैं जिसके फलस्वरूप उनमें जो काम की भावना होती है वो भी आनी स्टार्ट हो जाती है और लगभग लगभग परिपक्वता की स्थिति में होती है। समूह को अधिक महत्व इस एज ग्रुप में आकर के बच्चे अपने, देखा होगा आपने अठारह साल के बच्चे जो होते हैं या सोलह साल के बच्चे जो होते हैं, बीस साल के बच्चे जो होते हैं, वो बाहर ग्रुप को अधिक महत्व देते हैं, अपने जो फ्रेंड सर्कल होता है उनको अधिक महत्व देते हैं, परिवार को में वो कम ही रहते हैं। आप देखेंगे दिन भर वो स्कूल में रहते हैं, स्कूल से आने के बाद बाहर फ्रेंड्स के साथ रहते हैं, पारिवारिक वातावरण में उनका रहना बिल्कुल बिल्कुल ना कहें तो थोड़ा बहुत कम हो जाता है और वो ग्रुपिंग्स में दोस्तों के साथ, अपने समूह के साथ रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। स्थिरता समायोजन का अभाव। स्थिरता समायोजन करने का मतलब है कि उनके अंदर मानसिक रूप से स्थिरता का जो समायोजन है वो उतना नहीं होता है। क्यों? मैंने बताया कि टीन एज है ये, टीन एज से वो आगे बढ़ रहे हैं किधर, किशोर आगे बढ़ रहे हैं अपने प्रौढ़ अवस्था की ओर। ये एक ऐसी अवस्था है जहाँ वो अठारह साल का, सत्रह साल का बालक है, उसे ज्ञान तो हुआ है, उसे लगता है कि उसे ज्ञान हुआ है, उसे ऐसा फील होता है कि वो सब जानता है, उसे ऐसा होता है उसने बातें समझना स्टार्ट कर दी हैं, लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी बातें होती हैं जिनका कि जीवन निर्माण में योगदान होता है, या वो बातें जो हमें जीवन में जीने के लिए ज़रूरी हैं, हमें निर्णय लेने के लिए ज़रूरी हैं, उन सभी बातों का, उन सभी विषय वस्तुओं का ज्ञान उसे नहीं हो पाता है। तो जो थोड़ा ज्ञान होता है उसके आधार पर वो अपने निर्णय लेना शुरू करता है, और इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं स्थिरता समायोजन का अभाव। उसके बुद्धि बिल्कुल भी स्थिर नहीं होती है जिसके आधार पर वो को, कोई निर्णय ले सके। अब देखते हैं किशोरावस्था में ऐसे कौन कौन से शारीरिक परिवर्तन हमको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि 12 वर्ष की आयु से स्टार्ट हुआ है आपका और लगभग 18 वर्ष की आयु तक आपका किशोरावस्था के अंतर्गत आएगा। यहाँ पर देखेंगे तो बालक की अपेक्षा बालिका की जो लंबाई है वो ज़्यादा होती है और यहाँ पर भी शारीरिक जो लंबाई है उसका विकास उतनी तीव्र गति से नहीं होता है जितना आपका बाल्यावस्था में हो रहा था, जितना आपका शैशव अवस्था में हो रहा था। यहाँ पर भी लंबाई बढ़ने की जो गति है वो धीमी हो जाती है और लगभग लगभग अठारह वर्ष आते आते लगभग आपका 160 162 सेंटीमीटर के आसपास लंबाई बढ़ती है बालकों की, और बालिकाओं की लगभग लगभग एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन सेंटीमीटर के आसपास बढ़ती है। बालिकाओं की लंबाई बालकों की अपेक्षा की थोड़ी सी कम होती है। इसके अलावा भी ये भी डिपेंड करता है कि उनके जीन की विशेषताएं क्या हैं, वातावरण की विशेषताएं क्या हैं, पैतृक विशेषताएं क्या हैं जिनसे वो जीन लेके आ रहे हैं, इस पर भी लंबाई और आपका वजन का जो है प्रभाव पड़ता है। देखते हैं कि वेट में क्या-क्या हमको परिवर्तन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर 12 वर्ष में देखें तो 28 से लेकर 29 किलोग्राम के आसपास वजन होता है एक बालक का, और बालिका का वजन होता है लगभग 29 किलोग्राम के आसपास। लेकिन 18 वर्ष की उम्र आते आते लगभग सैंतालीस अड़तालीस किलो बालक का और बालिका का लगभग तिरालीस से चौवालीस किलो के आसपास वजन होता है। यानी यहाँ अपेक्षाकृत जब देख रहे हैं कि 12 वर्ष की आयु में बालिका का वजन हमको बालक से अधिक दिखाई दे रहा है, लेकिन 18 वर्ष आते आते बालिका का वजन जो है वो बालक से थोड़ा सा कम देखने को इन जनरली मिलता है। सिर तथा मस्तिष्क लगभग 15 से 16 वर्ष की आयु तक आते आते मस्तिष्क और सिर का आकार लगभग लगभग पूर्ण रूप से विकसित हो चुका होता है। यहाँ पर पूर्ण विकसित रूप से मस्तिष्क का भार लगभग लगभग 1200 से 1400 ग्राम के आसपास जो है मस्तिष्क का वजन जो है वो हो चुका होता है। साथ ही साथ अगर दांत की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे अलग अलग प्रकार से बताया गया है कि 6 से 12 माह में मध्य कृतंक, 9 से 16 माह में पश्च कृतंक, 16 से 23 माह में रदनक और 22 से 23 माह में द्वितीय चवर्णक, प्रथम चवर्णक 13 से 19 माह में। ये सारे हमको डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं उनके दांतों में। मतलब कहें यहाँ पर तो आपके अठारह साल आते आते तक आपके मुख में जितने भी दांत आते हैं, सामने के दांत हो या इस साइड के दांत हो, इस साइड के दांत हो, पीछे के दांत हो, ये सारी चीज़ें आपके इस उम्र आते आते सोलह अठारह साल की आयु में संपूर्ण रूप से दांत जो होते हैं वो विकसित हो चुके होते हैं। अगला देखें, अच्छा यहाँ पर मैं बताना भूल गया कि हड्डियों हड्डियों का विकास यहाँ पर लगभग लगभग आपकी सोलह सत्रह साल की उम्र तक, अठारह साल की उम्र तक लगभग आपकी सारी की सारी 206 हड्डियाँ डेवलप हो चुकी होती होंगी। अब यहाँ पे एक प्रश्न होता है कि आपने बताया था कि बाल्यावस्था में लगभग 300 साढ़े तीन सौ के आसपास हड्डियाँ हमारी होती हैं, तो ये कम होकर के 206 कैसे हो गई? तो बहुत सारी हड्डियाँ जो होती हैं वो आपस में जुड़कर एक हड्डी का निर्माण करती हैं। बहुत सारी अस्थियों का आपस में जुड़ाव होता है, बहुत सारी हड्डियाँ आपस में एक दूसरे से मिलती चली जाती हैं। तो इस तरह हड्डियाँ जो होती हैं वो तीन सौ, सवा तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आसपास रहती हैं हमारी कहाँ पर, बाल्यावस्था में। लेकिन आपका किशोरावस्था आते आते कुछ हड्डियों का जुड़ाव होता है, संकुचन होता है, कुछ मिलती हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके कारण क्या होता है, आपकी हड्डियाँ दो सौ छः रह जाती हैं। अगला देखते हैं कि मानसिक विकास किस प्रकार से हमको देखने को मिलता है किशोरावस्था में। जो मानसिक होता है इसमें बुद्धि का अधिकतम विकास हो चुका होता है। भाषा का अधिकार, हम भाषा जो हमको सीखनी है, जीवन में आगे बोलनी है, जैसे कि हमको हिंदी बोलना है, छत्तीसगढ़ी बोलना है, ये दोनों बोलना है, लगभग लगभग सारी भाषाएं जो हमारे जीवन में आगे हम यूज़ करने वाले हैं, कुछ स्पेशल भाषा सीखना हो उसको छोड़ करके एक बेसिक भाषा जो घर में बोले बोले जाने वाली भाषा है, स्कूल में बोले बोले जाने वाली भाषा है, उस भाषा का हमको लगभग ज्ञान हो चुका होता है। हमारी कल्पना शक्ति, स्मृति, रुचियों में विविधता आ चुकी होती है, चिंतन करने की शैली हमारी बढ़ चुक, चुकी होती है। अपने ज्ञान के आधार पर हम तर्क करना स्टार्ट कर देते हैं और मानसिक रूप से अपने आप को स्वतंत्र महसूस करने लगते हैं। ये सारी बातें शॉर्ट में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको बहुत से ज़्यादा ज़्यादा लेक्चर डिलीवर करने हैं और आगे आने वाले चैप्टर्स में, लेक्चर्स में हम जब संवेगात्मक और संज्ञानात्मक और नैतिक विकास की बात करेंगे तो इन बिंदुओं को थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे।
रुचियों में विविधता, खेल संबंधी रुचियाँ, वाचन संबंधी रुचियाँ और वार्तालाप संबंधी रुचियाँ जो हमारी होती है वो बढ़ जाती हैं, उनका एरिया बढ़ जाता है। हमारे जो खेल होते हैं, स्पोर्ट्स जिसको हम खेलना पसंद करते हैं, हम कुछ स्पोर्ट्स को स्पेसिफाई कर लेते हैं। वाचन संबंधी रुचियाँ, हम कुछ विशेष बातें जानना, सुनना, समझना पसंद करने लगते हैं। वार्तालाप, हम किसी विशेष मुद्दे, किसी विशेष विषय पर एक दूसरे से बात करना पसंद करते हैं। ये सारी रुचियाँ जो होती हैं वो हमको देखने को मिलती हैं कब? किशोरावस्था में। अब इस अवस्था में अगर किसी बच्चे को शिक्षित करना है या शिक्षा देना है तो किस प्रकार की शिक्षा देंगे या किस प्रकार शिक्षित करेंगे उसे, तो हम देखते हैं कैसे कि व्यक्तिगत भिन्नता के अनुसार यहाँ पर आप जनरलाइज फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते। जो इसके पहले क्या हो रहा था, आप पाँच छः साल, आठ दस साल के, बारह साल के बच्चों को एक प्रकार की शिक्षा एक तरीके से, एक प्रकार से ट्रीट कर रहे थे। यहाँ पर आकर बच्चों को व्यक्तिगत विभिन्नता के अनुसार इंडिविजुअल डिफरेंस कैसा है, हर बच्चा अपने आप में अलग होगा, हर बच्चे की अपनी एक विशेषता होगी, तो किस बच्चे की कैसी आवश्यकता है, कैसी विशेषता है, उसके अनुसार यहाँ पर शिक्षा आपको देनी होगी। सामाजिकता की शिक्षा, सोशल एजुकेशन देना होगा उन्हें कि किस तरह समाज रन करता है, किस तरह समाज चलता है, समाज में ऐसी कौन सी बातें होती हैं जिसे हमें ध्यान रखना होता है। धार्मिक शिक्षा, यहाँ पर आकर बच्चों को धार्मिक शिक्षा की भी आवश्यकता पड़ती है कि धर्म के अनुसार क्या सही है, धर्म के अनुसार हमें क्या करना चाहिए, जिस धर्म में है वो उस धर्म के अनुसार क्या चीज़ें एथिकल हैं, क्या चीज़ें एथिकल नहीं हैं। पूर्व व्यवसायी शिक्षा भी इसे कहा जाता है। पूर्व व्यवसायी शिक्षा कहने का मतलब है, अगर हम देखें तो ग्यारहवीं बारहवीं की अगर शिक्षा की बात करें या नौवीं दसवीं की शिक्षा की बात करें या बारहवीं के बाद की शिक्षा की बात करें, तो ये वो शिक्षा होती है जहाँ पर आगे का भविष्य उसका डिसाइड होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बच्चा ग्यारहवीं में या बारहवीं में बायो लेके पढ़ता है तो जाहिर सी बात है या तो वो एम बी बी एस की तैयारी करेगा या वो फार्मेसी की तैयारी करेगा या फिर वो किसी ऐसे क्षेत्र में जाएगा जो कि बायोलॉजी से जुड़ा हुआ है। अगर कोई बच्चा ग्यारहवीं बारहवीं में मैथ्स लेता है तो उसका एरिया अलग होगा, कोई कॉमर्स लेता है तो उसका एरिया अलग होगा। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि आपको एक पूर्व व्यवसायिक शिक्षा, मतलब आप किस व्यवसाय में जाएंगे या किस आप पेशे में जाएंगे, उसकी शिक्षा आपको यहाँ पर देनी होगी। विकास के लिए आवश्यक शिक्षा, स्कूली शिक्षा के अलावा उसके जीवन में जो विकास से संबंधित पहलू हैं उन्हें प्राप्त करने के लिए या उन्हें गेन करने के लिए या जीवन भावी निर्माण करने के लिए उन्हें कौन-कौन सी चीज़ें लगेंगी जीवन में या कौन-कौन सी आवश्यकताएं होंगी, उसका भी आपको यहाँ पर ज्ञान कराना आवश्यक है। यौन शिक्षा, इसकी बात हम सुनते रहते हैं समाचारों में, खबरों में कि एक माता-पिता या पेरेंट्स जो होते हैं उन्हें अपने बच्चों को यौन शिक्षा से, चूँकि भारतीय समाज सदैव ऐसा रहा है कि वो इस मामले में बोलना कम पसंद करता है, लेकिन फिर भी जहाँ तक संभव हो, जहाँ तक हम सिखा पाएँ, बता पाएँ, या टीचर्स जहाँ तक सिखा पाएँ, बता पाएँ बालक बालिकाओं को, जिस भी तरीके से संभव हो वो इस तरीके से इस प्रकार की शिक्षा को भी दिया जाना आवश्यक है। एथिकल शिक्षा, नैतिक शिक्षा तो बिल्कुल ज़रूरी है ही, और इस एज में खास करके ज़रूरी है कि बच्चों को सिखाया जाए कि एथिक्स क्या है, नैतिकता क्या है। जीवन दर्शन की शिक्षा, जो शिक्षा जीवन दर्शन का बड़ा अभाव है हमारी शिक्षा शैली में।
जो शिक्षा बालक जो है 21 वर्ष 22 वर्ष की आयु के बाद समाज में निकल कर सीखता है, अपने अनुभवों से सीखता है, आ, समाज की कठिनाइयों से सीखता है, आने वाली मुश्किलों से सीखता है, उसे यहाँ पर दिया जाना आवश्यक होता है कि जीवन जीने के लिए या जीवन को सही तरीके से जीने के लिए या जीवन को सही दिशा में जीने के लिए हमें किस किस शिक्षा की या किस प्रकार की शिक्षा की, किस प्रकार की शैली की या किस प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता है, उस ज्ञान को आधार बनाकर जीवन दर्शन की शिक्षा भी उन्हें यहाँ पर दी जानी चाहिए। कुल मिलाकर कहने का अर्थ ये है कि 18 साल की उम्र के बाद वो जीवन के उस पड़ाव पर है जहाँ पर उसके करियर का, उसके जीवन का निर्माण होने वाला है और उसी निर्माण के बेस पे उसके परिवार का भविष्य, परिवार के साथ साथ जिस समाज में उस समाज का भविष्य और जिस भी राज्य और देश में है उस राज्य के भविष्य को भी वो कहीं ना कहीं प्रभावित करेगा। अगर एक अठारह साल का बच्चा स्कूल से पढ़ के निकल रहा है तो उसके अंदर आपराधिक प्रवृत्ति होगी या वो बेहतर इंसान होगा, एक बेहतर जीवन शैली को जिएगा, ये डिपेंड करता है इसे उसने किस प्रकार की शिक्षा ग्रहण की है। तो शिक्षक होने के नाते हमें खास ध्यान रखना है कि 16 साल से 18 साल के बच्चों में इन सभी पहलुओं के माध्यम से वो विकास किया जाए जो विकास समाज कल्याण में योगदान दे सके। आइए अब देख लेते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न। इन प्रश्नों के आधार पर ही आप जान पाएंगे कि आप परीक्षा हॉल में प्रश्न को हल कर पाने में कितने सक्षम हो पाते हैं। पहला प्रश्न है, शैशव काल की अवधि है। आपको बता चुका हूँ इसके पहले कि शैशव काल की अवधि होती है जन्म से लेकर के दो वर्ष तक को हम क्या कहते हैं, शैशव काल कहते हैं। अगला देखते हैं, शैशवावस्था की मुख्य विशेषताएं क्या नहीं है। शैशव काल की कौन कौन सी मुख्य विशेषताएं हैं जो इसमें इसमें से कौन सी नहीं है। तो सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता ये बिल्कुल है। जिज्ञासा, अच्छा क्या नहीं है पूछ रहा है, सॉरी। सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता, जिज्ञासा की प्रवृत्ति, अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति, चिंतन की प्रक्रिया। ऐसी इसमें से कौन सी बातें हैं जो कि आपको शैशव अवस्था में देखने को नहीं मिलती। शैशव अवस्था में हमने देखा है कि अनुकरण सीखने की प्रवृत्ति होती है, सीखने में तीव्रता होती है, चिंतन की प्रक्रिया जो है वो या जिज्ञासा की प्रवृत्ति है वो, ये दो में हमको कन्फ्यूज़न है। तो हमने देखा था कि चिंतन की प्रक्रिया जो होती है ये प्रक्रिया शैशव अवस्था में नहीं पाई जाती है। शैशव अवस्था में आप सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता देखते हैं, जिज्ञासा की प्रवृत्ति देखते हैं, अनुकरण द्वारा फॉलो करने द्वारा सीखने की प्रवृत्ति को देखते हैं। अगला है, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास की तीव्र गति से घटित होता है। देख लो भाई कौन सा है, आपको पढ़ाया मैंने सारा कि किस अवस्था में आपका शारीरिक वृद्धि और विकास दोनों तीव्र गति से घटित होता है। शैशवावस्था में, प्रारंभिक बाल्यावस्था या मध्य बाल्यावस्था में, मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था में, किशोरावस्था या वयस्कता में।
बताइए इसका आंसर क्या होगा? भाई जाहिर सी बात है, मैंने आपको पढ़ाया था कि जो ये एज ग्रुप है, इस एज ग्रुप में आपका शारीरिक वृद्धि और विकास, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया भी कि बाल्यावस्था किशोरावस्था में जो आपका वृद्धि और विकास है उसकी गति क्या होती है, अपेक्षाकृत शारीरिक वृद्धि की, खास करके शारीरिक वृद्धि जो होती है वो बाल्यावस्था में थोड़ी कम और किशोरावस्था में और कम हो जाती है, लेकिन शैशव अवस्था में क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है आपकी शारीरिक वृद्धि एवं विकास। अगला है, नर्सरी कक्षा में शुरुआत करने के लिए कौन सी विषय वस्तु सबसे अच्छी है? मेरा पड़ोस, नर्सरी कक्षा की बात कर रहा है, याद रखिएगा, मेरा पड़ोस, मेरा विद्यालय, मेरा परिवार या मेरा प्रिय मित्र। जाहिर सी बात है कि सबसे इम्पोर्टेंट होगा परिवार। बच्चा जब नर्सरी में होगा तो उसका परिवार ही होगा जो उसमें अच्छे तरीके से डेवलपमेंट या विकास कर पाएगा। पड़ोसी बाद में आएंगे, विद्यालय बाद में आएगा और मित्र बाद में आएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस अवस्था में बालक में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। बताओ भाई, कमेंट करो आंसर की इसका आंसर क्या होगा। क्या बोल रहा है? नई खोज करने की और घूमने की। मैंने आपको बताया था कि नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति किसमें पाई जाती है? किशोरावस्था में। तो इसका आंसर क्या होगा? किशोरावस्था। हाँ भाई, अगला क्वेश्चन है कि बाल्य अवस्था की अवधि में विकास को क्या है, बहुत धीमी गति से होता है, उसे मापा नहीं जा सकता, बहुस्तरीय और मिश्रित होता है, में केवल परिणात्मक परिवर्तन होते हैं, अनियमित और असंबद्ध होता है। तो भाई अनियमित और ये आंसर तो होगा नहीं, धीमी गति से होता है उसे माप ये भी नहीं होगा, बहुस्तरीय एवं मिश्रित होता है। अगर केवल ये पूछता तो बात अलग होती, इसने मुझसे लिखा है मापा नहीं जा सकता, में केवल परिणात्मक परिवर्तन होंगे, ये भी गलत है। आंसर क्या होगा आपका? बहुस्तरीय और मिश्रित होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी बाल्यावस्था, सॉरी, निम्न में से कौन सी बाल्यावस्था की एक विशेषता नहीं है? बाल्यावस्था की विशेषता पूछ रहा है और साथ में पूछ रहा है नहीं है। इसका ध्यान रखिएगा, प्रश्न कई बार है नहीं है में हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहा है कि बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। सामूहिकता की प्रबलता, जिज्ञासा की कमी, अभिवृद्धि में स्थिरता, समूह एवं खेलों में सहभागिता। तो कौन सा होगा भाई? सीधा सा है, जिज्ञासा की कमी। जिज्ञासा में कमी होती है क्या बाल्यावस्था में? नहीं, बल्कि क्या होती है, बढ़ जाती है। बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषताएं पूछ रहा है। मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है बाल्यावस्था की? पर निर्भरता, सामूहिकता की भावना, धार्मिकता, अनुकरण प्रवृत्ति का अभाव। ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, पर निर्भरता हट जाएगा, ये शैशव अवस्था में होता है। धार्मिकता आपकी किशोरावस्था में आएगी, अनुकरण प्रवृत्ति का अभाव, सामूहिकता की भावना, ये होगा आपका आंसर। क्या होता है? सामूहिकता की भावना पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आयु समूह परिवर्ती बाल्यावस्था की श्रेणी के अंतर्गत आता है? परिवर्ती बाल्यावस्था कहने का मतलब बाद की बाल्यावस्था, तो कौन सा आएगा भाई? अठारह चौबीस आएगा क्या? नहीं आएगा।
जन्म से छः वर्ष नहीं आएगा, छः से ग्यारह वर्ष, ग्यारह से अठारह वर्ष, ग्यारह से अठारह वर्ष भी नहीं आएगा क्योंकि आपका किसमें आ गया, किशोरावस्था में आ गया, तो क्या आंसर होगा छः से ग्यारह वर्ष। तनाव और क्रोध की अवस्था है, ऐसी अवस्था जिसमें तनाव भी होता है और क्रोध भी होता है, ऐसे अवस्था में नहीं, बाल्यावस्था में या वृद्धावस्था में, किशोरावस्था में। वृद्धावस्था भी आप काट सकते हैं। अब कन्फ्यूज़न ये है भाई कि किशोरावस्था होगा कि बाल्यावस्था होगा, दोनों में से किसमें जो है आपका क्या आता है, तनाव और क्रोध की स्थिति पैदा होती है। तो जाहिर सी बात है भाई, तनाव और क्रोध की स्थिति कहाँ पैदा होती है, आपके अंदर जो टेंशन आता है, तनाव आता है, वो किशोरावस्था में आना प्रारंभ होता है, बाल्यावस्था में नहीं। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बी। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम आपके अन्य विकास जो हैं, जिसमें हमने देखा था सिलेबस में शारीरिक के अलावा आपका संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, नैतिक और सामाजिक विकास, इन सभी पहलुओं पर बात करेंगे। धन्यवाद।